हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel clydknits। आज मैं आपको सिखाऊंगी कि आप हाई नेक कैसे बनाएंगे बहुत ही आसान तरीके से, वो भी स्ट्रेट सिंगल पॉइंटेड नीडल्स के साथ। बहुत ही आसान मेथड है, वीडियो को पूरा देखें। वीडियो को शुरू करने से पहले सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि आपको सारी वीडियोस रिसीव हो जाए, और लाइक ज़रूर करें। सैटरडे 10 पीएम में लाइव भी आती हूँ पाकिस्तानी टाइम, तो ज़रूर ज्वाइन किया करें आप लोग, कोई भी knitting की हेल्प चाहिए हो आपको। तो अभी हम शुरू करते हैं। एक शोल्डर मिला लिया है, अब अगर आप चाहें तो ये भी शोल्डर मिलाएं और सर्कुलर निडल या डीपीएन्स पे गले का बॉर्डर बुन लें, लेकिन बिगनर को आसानी होगी इसीलिए मैं पहले बॉर्डर बुनूंगी हाई नेक का, उसके बाद फिर मैं आपको बताऊंगी कि आपने किस तरह से इसका शोल्डर सीते आना है। बॉर्डर के साथ हम शोल्डर भी सी देंगे, बहुत ही आसान मेथड है। अब आपने क्या करना है, यहाँ से फंदे उठा लेने हैं। हम फंदे उठाएंगे, सेम सिलाइयाँ लेंगे जो हमने जिससे स्वेटर बुना है, यहाँ से फंदे उठाना शुरू करेंगे यहाँ तक, सही है। We will pick stitches, we will pick up stitches from this point till here for a neck border. फंदे उठाने के लिए मैंने पहले भी आपको तरीके बताए हुए हैं कि किस तरह से फंदे उठा सकते हैं, बट मैं बिगनर के लिए थोड़ा सा अभी फिर बता देती हूँ। आप सर्च कर सकते हैं कि how to pick up stitches by clydknits, और या फिर ये लिखें कि picking up stitches by clydknits या pick up stitches by clydknits। वो मैंने डिटेल में बताया हुआ है थोड़ा सा कि किस तरह से आपने होल को वाइट करके फंदे उठाने हैं। तो मैं जल्दी से थोड़ा सा बताती हूँ यहाँ पे आपको कि किस तरह से आपने यहाँ पे फंदे उठाने हैं। अब आप दे, ये ये देख रहे हैं, ये जो आखिरी इधर लाइन जा रही है, ये चेन जा रही है, ये आखिरी, ये इसमें से फंदे उठाने हैं आपने। फंदे आप अपनी साइज़ के हिसाब से उठाएंगे कि जितनी नेक है। ये वाला होल, और इसमें अब हमने क्या करना है, फंदा निकाल लेना है यहाँ से। फिर से हम क्या करेंगे, दूसरे फंदे में से भी इसी तरह से इन ये जो टेल वाले हैं ना, इनको यूं कर लें इधर, ताकि अटक जाएगा, फिनिशिंग अच्छी आती है इससे। अच्छा, फिर से फंदा उठा लिया यहाँ पे, फिर से फंदा उठाएं। अगर आप कहें ना कि मेरे से ज़्यादा फंदे उठ गए मैम, हमने हर होल में से यहाँ से ये देखें निकाला, तो आप ऐसा कर सकते हैं, एक छोड़ के दो उठा लें, फंद दो में से फंदे उठा लें, एक छोड़ के दो में से फंदे उठा लें, या एक छोड़ के एक में से उठा लें। वो टोटली आप पे डिपेंड करता है। वो मैंने दूसरी वीडियो पे डिटेल में एक्सप्लेन किया है। अब फिर से यहाँ पे आपने उठा लेना है, फिर से यहाँ से आपने उठा लेना है। बॉर्डर वैसे भी देखें हमने एक सीधे एक उल्टे वाला बुनना है, या कोई भी बॉर्डर बुन लें आप। वो रिबिंग वाला बॉर्डर होता है तो इससे वो वैसे भी खिंच जाते हैं अंदर। ये देखें, इस तरह से अब आप क्या करेंगे कि सारे फंदे हम उठा लेंगे इसी तरह से जितनी भी नेक पे चाहिए। अब ये देखिए अगर बड़ा होल है ना इधर, ये देखिए द होल इज़ बिग, तो आपने क्या करना है इसको स्किप कर लें और इधर में से उठा लें, या आप दूसरा लूप लेकर भी यहीं से भी उठा सकते हैं। बस वो वीडियो आप देख लीजिएगा प्लीज़। होल छुप गया ना देखिए यहाँ पे, तो बस इसी तरह से फंदे उठा लें। मैं आपको काउंट करके बताऊंगी कि मैंने टोटल कितने फंदे उठाए हैं, बट फ्रंट और बैक से एक जितने उठेंगे। फंदे यहाँ पे हमने उठा लिए हैं। ये देखें ये शोल्डर वाला पार्ट है और ये एक साइड है, ये दूसरी साइड है। तो मैंने यहाँ से लेकर यहाँ तक सिक्सटी टू स्टिचेस उठाए हैं और यहाँ से लेकर यहाँ तक भी सिक्सटी टू स्टिचेस, बासठ फंदे एक पार्ट से उठाए हैं, बासठ फंदे दूसरे पा, पार्ट से उठाए हैं, फ्रंट बैक इस तरह करके। अब आपकी मर्जी है कि जो आपकी लेंथ है जिस तरीके से आपने उस तरीके से फंदे उठाने हैं। 62 stitches from uh, this part, 62 stitches from the this part. This is shoulder, you can see this is shoulder. 62 stitches, 62 stitches. एक बासठ फंदे, बासठ फंदे उठा लिए हैं। आप अपनी साइड से उठाओ। अगेन I am saying, फिर से बता रही हूँ, you will pick up stitches according to the size you are making. So अब फंदे उठा लेने के बाद after picking up stitches we are going to knit one into one rib border, same like this. ये देखें इस तरह से ये जो हमने बॉर्डर बुना है ना, एक सीधे एक उल्टे वाला, उसी तरह से बुन लेंगे। बिगनर को बता रही हूँ, आप लोगों को पता है तो आप आगे से बुन लेंगे। अब कैसे बुनेंगे, एक ये देखें ये वाला एक फंदा सीधा बुनेंगे, row one knit one purl one stitch, again फिर से निट वन पर्ल वन, एक फंदा सीधा बुनेंगे, एक उल्टा, निट मतलब सीधा, पर्ल मतलब उल्टा फंदा, मैं हमेशा आपको बताती हूँ। ज़्यादा ग्रिप को टाइट नहीं रखना है आपने, फिर आप कहेंगी कि बहुत टाइट हो गया है बॉर्डर, गले से उतरता नहीं है। ग्रिप लूज रखनी है आपने, keep the grip loose, not too loose not too tight, just normal. ये देखें इस तरह से एक सीधा एक फंदा एक उल्टा करके बुनते जाएंगे। पहली सिलाई row one knit one purl one on all stitches, पहली सिलाई सारे फंदे एक सीधा एक उल्टा करके बुन लेंगे। रो वन कंप्लीटेड, पहली सिलाई पूरी हो गई। अब इन धागों को आप थोड़ा सा खींच लेंगे क्योंकि यहाँ से हमने पिक किए थे ना फंदे, तो थोड़ा सा लूज हो जाता है, तो आपने इसको टाइट करने के लिए इसको थोड़ा सा खींचना है। Row two same as row one, Row 2 and every row will be same as row 1. Keep repeating row 1 for your desired length for the neck border. आप यही एक सिलाई रिपीट करते जाएंगे जितनी भी आपको नेक बॉर्डर की लेंथ चाहिए। मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी कि अगर आप हाई नेक बड़ी छोटी साइज़ के लिए बना रहे हैं तो किस तरह से इसकी लेंथ रखेंगे। अभी मैं बुन लेती हूँ, फिर मैं आपको एक्सप्लेन करूँगी, नाप भी बताऊंगी। I show you measurements. Let me show you one more time. Beginner के लिए मैं थोड़ा सा आपको बताती हूँ। ये देखें, ये सीधा मिला हुआ है, इसको सीधा, ये उल्टा, इसको उल्टा। पर आपने बस ये देखना है कि भाई ये रो टू है ना, ये ये शेप सीधा है, ये उल्टा है। सीधे को सीधा बुनना है, उल्टे को उल्टा। मतलब जैसे पहली सिलाई बुनी, निट वन पर्ल वन, एक सीधा एक उल्टा करके बुनते जाएंगे। Same as row one, row two same as row one. पहली सिलाई की तरह ही है दूसरी सिलाई सिलाई भी। एक फंदे को सीधा एक फंदे को उल्टा बुनते जाएंगे, जैसे हमने नीचे वाला बॉर्डर भी बुना था, एक सीधा एक उल्टा करके सारे बुन लेंगे। आप चाहते तो वैसे दो सीधे दो उल्टे वाला भी बुनना चाहें तो आपकी मर्जी है, लेकिन मैं बता रही हूँ आपको कि एक सीधे एक उल्टे वाला यहाँ पे हमने बॉर्डर बुन लेना है। सात इंच मैंने यहाँ पे बुन लिया है, सेवन इंचेस, क्योंकि सेवन इंचेस इसलिए कि जब मैं इसको मोड़ूंगी तो वो साढ़े तीन इंचेस तक गर्दन तक रहेगा। बट अगर आपने चार इंचेस देखें, हाई नेक है ना, हाई नेक, तो आप हाई नेक अपनी मर्जी से रखो जितनी आपकी गर्दन है। आप नाप के देख लें कि भाई हमें गर्दन के लिए इतनी हाई नेक चाहिए। अगर आपको चार इंच मिल रही है तो आपने बुनना कितना है, आठ इंच। अगर आपको तीन इंच रखना है हाई नेक तो आपने बुनना है छः इंच। अगर आपने साढ़े तीन इंच रखना है हाई नेक तो आपने सा, सात इंच। मतलब जितनी आपको नेक की लेंथ चाहिए उसका डबल आपने बुनना है। You will knit the double of the neck length you want. If you want 3 inches neck length then you will knit high neck for 6 inches. If you want uh, 4 inches neck length for high high neck then you will knit 8 inches total. आप ये बात समझ के, मतलब जितनी भी आपको हाई नेक की लेंथ चाहिए होगी गर्दन के हिसाब से, बड़े बच्चे के लिए, आदमी के लिए, एडल्ट लेडीज के लिए, गर्ल के लिए, आप गले के गर्दन के हिसाब से उसकी लेंथ रखेंगे और उसके बाद आ, मतलब कि उसके आ, नापेंगे लेंथ और फिर डबल रखेंगे। अगर दस भी रखनी हो तो उसका बीस रख लेंगे, लेकिन दस होता नहीं है, लेकिन आपकी मर्जी अगर आप रखना चाहें, किसी की गर्दन बड़ी होती है तो। ये आप मुझे लगता है समझ गए ये चीज़, होप सो। अब bunai कर लेने के बाद यहाँ पे जितनी भी आपको बॉर्डर की लेंथ चाहिए हाई नेक की, आप क्या करेंगे, रिबिंग बाइंड ऑफ करके इसको बंद करेंगे। सर्च करें ribbing bind off by CLYDKNITS, ribbing bind off इसे कहते हैं। बहुत ही आसान है, ये स्ट्रेची बाइंड ऑफ होता है। ये देखिए, सीधे फंदे पे सीधा बुनेंगे, और उल्टे फंदे पे उल्टा बुनेंगे, knit on knit stitch, purl on purl stitch and keep closing, बंद करते जाएंगे। बंद उसी तरह ही कर रहे हैं जैसे सीधा बुन के बंद करते हैं, बट ये रिबिंग है। रिबिंग मतलब एक सीधा एक उल्टा, दो सीधे दो उल्टे, तो उसके हिसाब से ये देखिए मैंने सब डिटेल में एक छोटी सी वीडियो है जिसमें बताया है कि दो सीधे दो उल्टे का बाइंड ऑफ कैसे होगा, एक सीधे तीन सीधे तीन उल्टे का कैसे होगा डिटेल में। तो हम इसी तरह से सारे फंदे ये देखिए बंद कर लेंगे। Bind off all stitches, keep the grip normal, not too tight. ज़्यादा टाइट नहीं रखनी है आपने, ग्रिप नॉर्मल रखनी है और इसको बंद करते जाना है इसी तरह से सारे फंदों को। वो जो दूसरा वाला बाइंड ऑफ है ना, अगर वो रखेंगे ना तो उसकी वो लुक नहीं आएगी, फिनिशिंग नहीं आएगी। ये जो होता है ना बहुत प्यारा लगता है। निडल बाइंड ऑफ भी मैंने सिखाया हुआ है कि सुई से किस तरह से धागे बंद करने हैं, आप सर्च भी कर सकते हैं, अगर वो करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। तो अभी ये सारे बंद कर लें, सारे फंदे बंद कर दिए, बाइंड ऑफ हो गया और आप फिनिशिंग देखें कितनी प्यारी आई है इसकी। अब इसको आप सिक्योर कर लें। ये देखें धागा उतना काटेंगे कि आपको यहाँ से लेकर यहाँ तक सीने के भी काम आ जाए। ये हाई नेक है और यहाँ से लेकर यहाँ तक शोल्डर है, क्योंकि मैंने आपको जैसे बताया था कि आप हाई नेक अगर इस पे बना रही हैं ना सर्कुलर निडल पे, तो आप दोनों शोल्डर मिला लें, लेकिन अगर आप बना रही हैं इस पे स्ट्रेट निडल्स पे तो आपने एक शोल्डर मिलाना है और दूसरा शोल्डर रखना है। धागे को डबल काटना होता है, डबल काटना होता है मतलब मैं इसको ऊपर इसलिए खींच रही हूँ क्योंकि मैंने इसको काटना है ज़्यादा। ये देखें इतना करके नापना है और डबल करना है इसका। डबल आपने हमेशा धागा काटना होता है। देखें आप गलती में दूसरा ना काट लें धागा, ये सही है, ठीक है। धागा आप काट लें ज़्यादा करके ताकि आपको हाई नेक के साथ साथ यहाँ पे मैं फिर से दिखा देती हूँ, यहाँ पे यहाँ से लेकर यहाँ तक सीने के काम आ जाए और डबल करना है आपने। अब हाई नेक हमारी हो गई, हाई नेक हम आ, सारा बुन लिया, अब हम मिलाएंगे। अच्छा मैं सीने का मेथड आपको ऐसा बताऊंगी कि आप आ, बिल्कुल वो उभरता उभरा हुआ नहीं होता, आपको बिल्कुल नहीं चुभेगा। देखें ये सीधी साइड, इधर भी सीधी साइड और बीच में उल्टी साइड को मिला लेना है इस तरह करके, जैसे शोल्डर मिलाया था, बट आपने पकड़ना है इसको इस तरह से। वैसे तो आप किसी भी तरीके से सी लें, लेकिन ये जो मैं तरीका बता रही हूँ ये मैं सॉक्स भी यूज़ करती हूँ, बेबी वेस्ट कार्डिगन्स भी यूज़ करती हूँ, ताकि चुभे ना, कोई भी टाइट चीज़ जो चुभे ना अंदर स्किन पे। तो ये आसान वाला मेथड मैं उसके लिए बता रही हूँ। आपने क्या करना है, आपने इधर पहले इसको दो कोनों पे फिक्स कर लेना है।
इधर फिक्स कर लेंगे बिल्कुल कोने पे, कोने पे फिक्स कर लिया, कोने पे इधर बिल्कुल फिक्स कर लिया। अब वी, वी जो देख रहे हैं ना आपने, वी शेप जो आखिर वाला ये वी शेप है, एक सेकेंड, ये जो देख रहे हैं ना आखिर वाला, ये हमारा वी चेन जो जा रही है ना, ये जो चेन जा रही है, इस चेन का ये यहाँ पे देखिए ये वी है, और यहाँ से भी एक चेन जा रही है, जिस चेन का ये वी शेप, ये वी शेप है, ये वी है, वी दिख रहा है, यूं करके दिख रहा है, वी दिख रहा है। तो आपने क्या करना है, फंसाने के बाद वी से वी की बाहर वाली लेग, बहुत डिटेल से दिखाऊंगी बारीकी से, आप बिल्कुल ना घबराएं। यहाँ पे है ना इस तरह से ये वी है ना, वी वाली बाहर वाली, ये बाहर वाली लेग, बाहर वाली, और भी दिखाऊंगी सब्र के साथ, बस आप पूरा देख लें। और इसका भी ये देखें, ये है ना वी, इसकी भी ये वी है, इसकी भी बाहर वाली लेग। इसको यूं आपने करते मिलाते खींचते जाना है। फिर से बता रही हूँ, ये देखें ये वी है ना, वी, वी की बाहर वाली, ये अंदर वाली लेग इसको बोलेंगे, ये बाहर वाली। और यहाँ से भी ये देख रहे हैं ना वी, इसकी भी बाहर वाली, मतलब ये अंदर वाली है बाहर। फिर से एक सेकंड, थोड़ा सा बिगनर के लिए अच्छे से समझा देती हूँ आपको। ये इस तरफ वाला वी शेप है, मैं बिगनर के लिए डिटेल में जाती हूँ, आप बिगनर नहीं है ना, समझ गए हैं ना, तो फिर आप आगे चले जाएं, सब्र के साथ देखा करें, वरना आगे चले जाएं। ये देखें ये वी है, तो इस तरफ से कौन सी बाहर वाली लेग है इसकी, ये है, और ये वी शेप है, तो इस तरफ से कौन सी बाहर वाली है लेग इसकी, ये, मतलब अंदर की तरफ जो है ना, अंदर वाले उनको नहीं मिलाना, ये अंदर वाले जो है ना इनको नहीं मिलाना, ये इनको मिलाना है। ये बिगनर के लिए है, प्लीज़ आप लोग स्किप करें या आगे चले जाएं, सब्र के साथ देखा करें, सब्र। इस तरह से इसको मिलाते जाएंगे, मिलाते मिलाते और साथ में खींचते ज़रूर जाइएगा, वरना फिर बीच में इस तरह से अटक जाएगा। ये देखें बाहर वाली, उसकी भी बाहर वाली टांग, उसकी भी बाहर वाली टांग बोल लें, लाइए स्टिच बोल रहे हैं, बाहर वाला जो भी लेग बोल लें, knitting लैंग्वेज में इसको लेग बोलते हैं, बाहर वाली लेग। ये देखिए इस तरह से, फिर से इसको यूं पकड़ के यूं कर लें और आप इसी तरह से अब इनको मिलाते जाएंगे। ये देखें, ये देखें, इसको अब खींचते जाएं, इसको खींचते जाएं और सारा इसी तरह से मिला लें। फिर आगे बताती हूँ। कोने तक हमने मिला लिया है पूरा जो कॉलर था हाई नेक का। अब यहाँ पे फिनिशिंग इसकी देखें और बैक साइड पे देखें इस तरह से करके, ताकि आपको पता चले कि हमने इस तरह से इसको सिया है कि ये बिल्कुल भी उभरा हुआ नहीं है। जब हम दूसरी सिलाई लगाते हैं ना, जो साइडों से वाली, वो उभरी हुई होती है, चुभती है, लगती है। तो मैं सॉक्स के लिए, कैप्स के लिए, मिटन्स के लिए, नेक कॉलर के लिए इस तरह से मिलाती हूँ ताकि बिल्कुल ना चुभे। ये देखें कितना नीट है। अब हमने कॉलर मिला लिया है इसका। कॉलर मिला लेने के बाद हाई नेक वाला ये जो शोल्डर है यहाँ से लेकर यहाँ तक सिएंगे उसी तरह से नॉर्मल तरीके से, जहाँ पे जैसे यहाँ पे सिया है, मतलब उस तरीके से नहीं जैसे इसको मिलाया है, ये नेक की नेक की वजह से मिलाया है। अब आपको पता है कि एक जितने ही फंदे हैं यहाँ पे और यहाँ पे, अब मिलाते हुए जाएंगे। दो यहाँ से लेने हैं स्टिचेस कोने से और दो लाइनें यहाँ से लेनी है, ये इस तरह से, ये देखें इस तरह से उसको मिलाते और खींचते जाएंगे। यहाँ पे भी ये देखें, फिर से यहाँ पे देखें इस तरह से, बस उसी तरह से जो नॉर्मल, जैसे मैंने सेपरेटली भी एक वीडियो बताई है कि किस तरह से शोल्डर मिलाते हैं। शोल्डर मिलाने के तो बहुत से तरीके हैं। लुक एट this, ये देखिए, बस जो पीछे वाला शोल्डर मिलाया है ना उसी तरह मिला के इसको थोड़ा थोड़ा खींचते जाएंगे, सारा इसी तरह से मिला देंगे। शोल्डर शोल्डर मिला लिया है, रेडी हो गया हमारा शोल्डर। इधर आप इसको फिक्स कर लें, वेविंग बाद में कर लीजिएगा, पीछे की तरफ पे जाके इसके वेविंग कर दीजिएगा। Weaving later, you can search weaving by CLYDKNITS, मेरे चैनल का नाम है ना, तो वेविंग के तो मैंने बहुत मेथड सिखाए हुए हैं। अब जी हमारा ये देखें रेडी हो गया है high neck. Look at this, High neck is ready. Weave in these later too. Uh, you can also search how to weave in on ribbing. Ribbing पे वेव इन कैसे करते हैं वो भी मैंने सिखाया हुआ है। इतना नीट कि बिल्कुल छुप जाता है, आपको लगता ही नहीं है कि आपने यहाँ पे वेव इन किया हुआ है। Look at this, um, sorry, yeah, like this. ये देखिए, और भी इसको नीचे बेशक कर लें, पहनेंगे तो उसका आखिर में शेप आता है बाद में। लुक एट दिस, खूबसूरत सा बॉर्डर रेडी हो गया है। देखिए आप इसको किसी भी स्वेटर, स्कार्फ, पोंचो पे बना सकते हैं, क्या जो भी आप, जहाँ पे भी आपको हाई नेक चाहिए। Thank you so much for watching my video. अल्लाह हाफिज़।